Hello everyone friends, welcome back to top three world. Guys, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ पुरानी साड़ी का इस्तेमाल। तो अगर ओल्ड फैशन हेवी साड़ी आपके पास भी पड़ी है या कोई भी टूटी फूटी साड़ी भी पड़ी है आपके पास, तो उसके मैं आपको दो इस्तेमाल बताऊंगी। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही ज़्यादा काम के आइडिया है। तो आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो सबसे पहले आइडिया के लिए मैंने इस तरीके की एकदम हैवी वर्क वाली जो साड़ी होती है ओल्ड फैशन की, मेरे पास काफ़ी टाइम से पड़ी थी, तो वो मैंने ले ली है और इसका जो पल्लू था उसे मैंने कट करके अलग कर दिया है। अब इस तरीके से हम इसे फोल्ड करेंगे। एक बार फोल्ड कर लिया, अब एक बार और फोल्ड करेंगे तो इस तरीके का ये छोटा सा स्क्वायर पीस बन जाएगा। अब इसके देखिए जो यहाँ वाली साइड है वो ओपन साइड है, ये हमारी साड़ी चार लेयर में है और यहाँ इसका जो कॉर्नर है वहाँ पर हम मेज़रमेंट लेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैं सिक्स इंच पर राउंड में इस मेज़र टेप को रखते हुए दोनों साइड पर मार्क कर लूँगी और यहाँ पर हमें साइड से भी देख लेना है। तो एक साइड से ये मेरा फोर इंच हो रहा है तो सेकंड साइड से भी फोर इंच ही होना चाहिए। तो देखिए अच्छे से इस तरीके से मार्क कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ नीचे की साइड देखना है, तो जितनी भी लंबाई आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से आपको यहाँ पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर मैंने सेवनटीन इंच रखा है जो कि पूरी लेंथ मैंने ले ली है। ऊपर की साइड से पूरा ऊपर तक ये ट्वेंटी वन हो रहा है। तो इस तरीके से कॉर्नर पर मेज़र टेप को रखकर हम पूरे राउंड में घुमाते जाएंगे और twenty inch, twenty one inch ही ऊपर रखकर मार्किंग करते जाना है। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से यहाँ पर मार्किंग कर ली है, यहाँ पर ट्वेंटी वन इंच पर, और फिर यहाँ से हम इसे कट कर देंगे और ऊपर की साइड से भी कट कर देंगे। तो देखिए ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इस तरीके से मैंने इसे रखा है फोल्ड करके ही। अब हमें इसका बेल्ट निकालना है, तो इसके लिए मैंने देखिए लिया है ये सिक्सटीन बाय फोर इंच का डबल फैब्रिक और ये आपको कैसे मेज़र करना है ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए इस बेल्ट को आपको यहाँ एक साइड से लेकर दूसरी साइड हो जाए उतना लेना है और ये हमने फोल्ड करके रखा था तो बॉर्डर डबल लिया है। अब हमें अस्तर के लिए कपड़ा चाहिए, तो मैंने ये कपड़ा लिया है, डबल फैब्रिक है और इस तरीके से मैंने और एक बार इसे फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर जो रेडी पीस था उसे भी मैंने दो बार फोल्ड करके इस तरीके से रखा है। अब इसकी बंद साइड पर एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक हम इस तरीके से रखेंगे इसे और मार्किंग कर लेंगे और नीचे तक क्रॉस में मार्क कर लेना है। उसके बाद देखिए ये जो फैब्रिक है इसका मेज़रमेंट मैं आपको दिखा दूं तो 14 इंच इसकी चौड़ाई है और 8 इंच यहाँ पर जो हमने मार्क किया है वो हो रहा है और इसकी लेंथ है 20 इंच। अब यहाँ पर जो कॉर्नर में हमने साइड तक मार्क किया था नीचे तक, वहाँ पर 2 इंच पर ऊपर की तरफ मार्क करके इस तरीके से क्रॉस में ड्रॉ कर लेना हमें, थोड़ा सा कर्व शेप देते हुए, और फिर इस तरीके से यहाँ पर भी हम कट कर लेंगे। तो ये फैब्रिक जॉइंट था तो यहाँ बीच से कट करके भी इसे हम अलग कर लेंगे। तो अगर आपके पास छोटा मोटा कोई भी कपड़ा पड़ा है तो एज अ अस्तर आप इस तरीके से जुगाड़ करके यूज़ कर सकते हैं। अब साइड से मैंने सिलाई कर ली है, दोनों पीस में इस तरीके से जॉइंट कर लिया और नीचे की साइड पर डबल फोल्ड कर लिया है। जो अब हमारा ऊपर साड़ी वाला कपड़ा था वो लेना है, उसे भी नीचे की साइड से हम डबल फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर पीको भी करवा सकते हैं। अब हमें लेना है अस्तर का कपड़ा और अस्तर के कपड़े को मैंने सीधा कर लिया है और इस तरीके से हम अंदर की तरफ जाने देंगे। और इस तरीके से देखिए हम पकड़ेंगे, दोनों राउंड को अच्छे से सेट कर लेना और यहाँ पूरे में हम सिलाई करके इसे अटैच कर लेंगे। तो ये अस्तर के साथ हमारा मेन साड़ी वाला कपड़ा अटैच हो चुका है। तो इस तरीके से अस्तर दिखेगा अंदर की तरफ। अब जो बेल्ट था उसके साथ भी मैंने अस्तर को इस तरीके से अटैच कर लिया है। अब इस तरीके से हम इसे फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये मैंने सिलाई कर ली है। अब इसे भी देखिए हम सीधा कर लेंगे और फिर जो साड़ी वाला कपड़ा था हमारा रेडी पीस है, उसके अंदर की तरफ हमें इसे रखना है और इस तरीके से पकड़ के यहाँ पर भी पूरे राउंड में हम सिलाई कर लेंगे। अब बेल्ट को हमें बाहर की तरफ खींच लेना है और फिर एक बार छोटा सा फोल्ड करेंगे और फिर से इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। सिलाई को अंदर रखते हुए इस तरीके से हम यहाँ पर दबाते हुए सिलाई कर लेंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा आसान तरीका है, आपको इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में सिलाई कर लेनी है। बस थोड़ी सी जगह हम ओपन छोड़ेंगे कि जहाँ से हम इलास्टिक को ऐड कर सकें। तो देखिए इतनी सी जगह मैंने छोड़ दी है, बाकी पूरे में सिलाई कर ली है इस तरीके से। अब हमें लेनी है इलास्टिक। तो इलास्टिक आपकी जो भी कमर है, आप जिस भी मेज़रमेंट का बना रहे हैं तो कमर से आपको तीन इंच कम लेनी है। तो ये ट्वेंटी वन इंच की मैंने इलास्टिक ली है और इससे मैं सेफ्टी पिन की हेल्प से जो ओपन जगह छोड़ी थी वहाँ से अंदर ऐड कर लूँगी। तो एक साइड से हम ऐड करेंगे और दूसरी साइड से निकाल लेंगे। ये जो स्कर्ट है वो मैं चार से पाँच साल की बच्ची के लिए बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस तरीके से हम इलास्टिक को यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। उसके बाद हम इसे अंदर की तरफ इस तरीके से खींच लेंगे। पूरे कपड़े को अच्छे से खींच लेना है और जो ओपन जगह थी वहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये हमारे इलास्टिक ऐड हो चुकी है। अब इस तरीके से आपको इसे रखना है यहाँ पर मशीन के ऊपर और फिर खींचते हुए पूरे राउंड में सिलाई कर लेना है। तो एकदम रेडीमेड स्टाइल ये आपकी इलास्टिक अटैच हो जाएगी, पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने घर पर बनाया है। तो है ना एकदम आसान तरीका, आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से किसी भी साइज़ का स्कर्ट बना सकते हैं, एकदम हैवी वाला। अगर इस तरीके के कपड़े आप मार्केट में लेने जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, पर आप पुरानी साड़ी की हेल्प से एकदम फ्री में बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका घेरा बना है और बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर दिखता है। तो I hope sari का ये वाला इस्तेमाल आपको अच्छा लगा होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो अच्छी कोई साड़ी है हमारे पास तो हम उसे डोनेट भी कर सकते हैं, लेकिन फटी पुरानी साड़ी हम किसी को डोनेट भी नहीं कर सकते। तो ऐसी कोई भी साड़ी है आपके पास तो उसी का यहाँ पर इस्तेमाल करना है, उसमें से अच्छे हिस्से को हम कट कर लेंगे। तो इस तरीके का एक स्क्वायर पीस मैंने कट कर लिया है, उसी के साइज़ का फोम और मैंने नॉन वोवन लिया है। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप राइस bag का इस्तेमाल कर लीजिए और नॉन वोवन की जगह पर कोई भी नॉर्मल कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। अब इन तीनों को अटैच करके मैंने बीच में भी सिलाइयाँ कर ली है ताकि साड़ी का कपड़ा है तो अच्छे से सेट हो जाए। इसका मेज़रमेंट मैं आपको दिखा दूँ तो ये मेरा हो रहा है thirty by twenty nine inch. तो इसी तरीके से आप थर्टी बाय थर्टी भी ले सकते हैं। अब इस तरीके से इसके कॉर्नर पर हम सेवन इंच पर एक साइड से मार्क करेंगे और फिर से इस तरीके से सेकंड साइड से मार्क करके एक बॉक्स बनाएँगे। अब इसे हमें कट कर लेना है। तो देखिए ये एक कॉर्नर पर हमने कट कर लिया। अब इसी पीस का इस्तेमाल करके हम इसके दूसरे कॉर्नर को भी कट कर लेंगे। फिर इसके तीसरे और चौथे कॉर्नर को भी इसी पीस का इस्तेमाल करके हम कट कर लेंगे। तो बस आपको एक ही कॉर्नर पर मार्क करना है और फिर इस तरीके से इसी पीस का इस्तेमाल करके चारों कॉर्नर पर कट कर लीजिए। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से इसे उल्टा कर लीजिए क्योंकि दूसरे साइड पर प्रिंट है तो अच्छे से मार्किंग नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर हम सीधे इस तरीके से बीच में एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक मार्क कर लेंगे। अब हमें एक और पीस रेडी करना है। ये मैंने लिया है फिफ्टीन बाय फोर्टीन इंच और ये जो पीस है वो आपको ये जो बीच में जो जगह बनी है उस साइज़ का बनाना है। अब आपको क्या करना है, इस साइज़ का पीस रेडी करने के बाद यहाँ दोनों साइड से मतलब एक लंबी साइड और एक छोटी साइड से हम हाफ हाफ इंच जितना कपड़ा कट कर देंगे। तो चारों ओर से कट नहीं करना है, एक लंबी साइड और एक छोटी साइड से हमें दो साइड से ये कपड़ा कट कर लेना है, क्योंकि हम यहाँ पर ज़िप ऐड करेंगे तो ये कपड़ा फिर ज़्यादा हो जाएगा। अब आपको ज़िप लेनी है एक साइड से लेकर ये तीन साइड तक हो जाए इतनी ज़िप लेनी है, एक साइड हम छोड़ देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ज़िप ले ली है, यहाँ पर एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक का मेज़रमेंट लेकर और फिर हमें ज़िप को यहाँ पर इसी तरीके से रख कर अटैच कर लेना है। अब हम ज़िप को सेकंड साइड पर टर्न करेंगे और यहाँ पर दबाते हुए पूरे में सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ये एकदम अच्छी फिनिशिंग के साथ प्रेस स्टिच हो गई, बहुत अच्छे से हमारी ज़िप अटैच हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर रनर ऐड करना है। तो दोनों साइड से मैं एक एक रनर ऐड करूँगी। आप यहाँ पर चाहें तो एक रनर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर दो रनर ऐड करे हैं। अब इस तरीके से देखिए हम इसे अटैच करेंगे। ये कोई भी एक हिस्से पर आप इसे इस तरीके से अटैच कर लीजिए। अब इसे हम सेकंड साइड पर टर्न करके यहाँ पर इस कपड़े को दबाते हुए प्रेस स्टिच कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने प्रेस स्टिच कर ली है। अब इसके कॉर्नर को इस तरीके से पकड़ना है हमें और यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरे कॉर्नर को पकड़ेंगे और यहाँ पर भी सिलाई कर लेंगे। तीसरे और चौथे कॉर्नर को भी हम इसी तरीके से यहाँ पर पकड़ेंगे और यहाँ एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक सिलाई करनी है। तो देखिए चारों कॉर्नर पर मैंने इस तरीके से सिलाई कर ली है। अब मैंने इस तरीके की एक छोटी सी स्ट्रिप ली है और यहाँ पर अटैच कर लूँगी ताकि इसके कोई भी रफ एजेस बाहर नहीं दिखेगी। आप यहाँ पर कोई भी कपड़े की पाइपिंग भी कर सकते हैं। अब आपको इस तरीके से जिप वाले हिस्से को नीचे वाले कपड़े के साथ सेट करना है। आप चाहें तो पहले पिन लगा सकते हैं, नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत ज़्यादा अच्छे से ये परफेक्ट ही आएगा। एक साइड से लेकर आपको दूसरी साइड तक सिलाई करके इसे अटैच कर लेना है।
अब यहाँ पर रनर के पास से हम इसे ओपन करके सीधा कर लेंगे, अच्छे से इसके कॉर्नर निकाल लेने हैं। और उसके बाद जिप का जो नीचे वाला हिस्सा था जो हमने अभी अटैच किया, वहाँ पर इस तरीके से जिप को नीचे की तरफ दबाते हुए यहाँ ऊपर भी हमें सिलाई कर लेनी है। तो एक साइड से लेकर यहाँ दूसरे साइड तक यहाँ पर हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। सो गाइस, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा ये हमारा काफ़ी ज़्यादा बड़ी साइज़ का एक साड़ी ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है।
आप इसके अंदर 8 से 10 साड़ी को बहुत इजीली रख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा बड़ी साइज़ का बना है। और इसके अलावा आप चाहें तो ब्लैंकेट रखने के लिए या फिर कपड़ों को स्टोर करके रखने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी बेड के अंदर, अलमारी के अंदर कहीं पर भी आप इसे रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है इसे बनाने का। एक ही आपको स्क्वायर पीस लेना है और उसमें से ये बन जाता है।
इसे बनाने के लिए मैंने एक मीटर से भी कम कपड़े का इस्तेमाल किया है। तो एक ही साड़ी में से आप इस तरीके के चार से पाँच कम से कम बना सकते हैं। सो गाइस, आशा करती हूँ आज का Video आपको बहुत पसंद आया होगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। सो फ्रेंड्स, ये थे साड़ी को रीयूज़ करने के दो आइडिया। आपको कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट ज़रूर करना। Video अगर आपको पसंद आया है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पर नए आए तो SCBRIBE कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ, तब तक के लिए जय भारत।